नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका जीव विज्ञान शिक्षक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल BIOLOGY Extra। इस चैनल पर आप जीव विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियोस देखते हैं जो कि कक्षा ग्यारहवीं तथा कक्षा बारहवीं से रिलेटेड हैं। और अभी हमारी सीरीज चल रही है QUESTION BANK SOLUTION की। लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश के द्वारा जारी प्रश्न बैंक के हल की बात कर रही है और आज हमने लिया है कक्षा ग्यारहवीं जीव विज्ञान का अध्याय 3 पादप जगत। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए स्टार्ट करते हैं अध्याय 3 पादप जगत। अध्याय 3 पादप जगत या जिसे हम वनस्पति जगत भी कहते हैं के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को देखने से पहले QUESTION BANK में दिए गए महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखते हैं। ऐसे पादप जिसे जड़, तना तथा पत्ती में विभाजित नहीं किया जा सकता उसे सुकाय या थैलस कहते हैं। थैलस का मतलब क्या है भाई? Which type plants that is not divided into root, stem and leaves. दूसरी चीज देखिए, शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है। तीसरी महत्वपूर्ण बात उन्होंने दी है कि ब्रायोफाइट्स को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। चौथी बात, टेरिडोफाइट प्रथम संवहनी पादप है। टेरिडोफाइट प्रथम संवहनी पादप है। पांचवी चीज, जिम्नोस्पर्म नग्नबीजी पौधों का समूह है। जिम्नोस्पर्म नग्नबीजी पौधों का समूह है। इनके बीजों के चारों ओर कोई आवरण नहीं पाया जाता है। पांचवी चीज उन्होंने दिया है कि आवृत बीजी पादप पुष्प धारण करने वाले पादपों का समूह है। ठीक है, आवृत बीजी पादप पुष्प धारण करने वाले पादपों का समूह है जिनमें बीजों का विकास फल के अंदर होता है। सातवीं बात तो उन्होंने दी है कि हरे पौधे अकार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं, अतः इन्हें उत्पादक कहा जाता है। बिल्कुल कॉमन बात है क्योंकि उनके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है। कवकों में संचित भोजन ग्लाइकोजन के रूप में होता है। कवकों में संचित भोजन ग्लाइकोजन के रूप में होता है। नाइन्थ बात उन्होंने कही है कि म्यूकर तथा राइजोपस नामक कवक सामान्यतः डबल रोटी तथा चमड़े पर उगते हैं, अतः इन्हें ब्रेड मोल्ड कहा जाता है। हालांकि ये इस अध्याय का नहीं है। बेंथम तथा हुकर का वर्गीकरण एक प्राकृतिक वर्गीकरण है। बेंथम तथा हुकर का वर्गीकरण एक प्राकृतिक वर्गीकरण है।
देखते हैं महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक, सही विकल्प चुनकर लिखिए। सही विकल्प चुनकर लिखिए में सबसे पहला प्रश्न दिया है, पादप जगत के उभयचर होते हैं। अभी हमने महत्वपूर्ण बिंदु में देखा है कि पादप जगत के उभयचर ब्रायोफाइट्स को कहा जाता है। किसे कहा जाता है भाई? ब्रायोफाइट्स को कहा जाता है। फिर इसके बाद देखिए तीसरी बात, दूसरी बात, तालाब का रेशम किस पौधे का सामान्य नाम है? तालाब का रेशम के नाम से स्पायरोगायरा को जाना जाता है। फिर देखिए तीसरा प्रश्न, जिम्नोस्पर्म का एंडोस्पर्म होता है। जिम्नोस्पर्म का एंडोस्पर्म होता है, ये अगुणित होता है। ध्यान रखिएगा कि ये प्री फर्टिलाइजेशन टिश्यू होता है और फर्टिलाइजेशन के पूर्व का टिश्यू है, इसका मतलब कैसा होगा? अगुणित होगा, हैप्लाइड होगा। वहीं पर देखिए एंजियोस्पर्म का एंडोस्पर्म होता है, एंजियोस्पर्म का एंडोस्पर्म होता है त्रिगुणित। ठीक है, क्या होता है भाई? त्रिगुणित होता है। एंडोस्पर्म का काम क्या होता है भाई? पोषण प्रदान करना होता है। चलिए आगे देखते हैं, जिम्नोस्पर्म को नग्न बीजी पौधे कहा जाता है क्योंकि इसमें नहीं पाया जाता है। जिम्नोस्पर्म को नग्न बीजी पौधे कहा जाता है क्योंकि इसमें नहीं पाया जाता है, इसमें अंडाशय भित्ति नहीं पाई जाती है। ठीक है, अंडाशय भित्ति नहीं पाए जाते क्योंकि बाकी सारी चीजें उसी के अंदर होंगी। ठीक है, मांस का आवरण है, मॉस जो होते हैं उनका आवास स्थान है। मॉस का आवास स्थान होता है नम तथा छायादार स्थान, नम तथा छायादार स्थान। इसके बाद देखिए सातवां प्रश्न, वर्गीकरण के जनक होते हैं। वर्गीकरण के जनक हमने इसके पहले भी देखा है, आ, पहले भी चैप्टर्स में देखा है, और ये है कैरोलस लीनियस। कौन है भाई? कैरोलस लीनियस है। अब इसके बाद अगर आप बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ की जब हम बात करते हैं तो सिस्टेमा नेचुरी किताब किसके द्वारा लिखी गई है? सिस्टेमा नेचुरी किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही जवाब है कैरोलस लीनियस के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण तना परजीवी का उदाहरण दीजिए। तो पूर्ण तना परजीवी का उदाहरण होता है अमरबेल, या जिसे हम कैस्कुटा भी कहते हैं। उसके बाद बात करें दसवां प्रश्न, कीटभक्षी पादप हैं। इनमें जो एग्जाम्पल दिया है घटपर्णी, ब्लेड ब्लेडरवर्ड, ड्रोसेरा, ये सारे के सारे जो हैं वो कीटभक्षी प्लांट होते हैं। और इसका सही जवाब क्या होगा? उपरोक्त सभी। भाई कीटभक्षी पादप से आशय क्या है कि ऐसे पादप जो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए शरीर के न्यूट्रिएंट को पूर्ति करने के लिए वो इंसेक्ट को एज अ फूड ग्रहण करते हैं। इसके बाद प्रश्न देखिए, हरे शैवालों में संचित भोजन होता है। हरे शैवालों में जो संचित भोजन होता है वह स्टार्च के रूप में होता है। फिर बारहवां प्रश्न देखिए, पृथ्वी पर सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण किसके द्वारा होता है? पृथ्वी पर सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण होता है शैवालों के द्वारा। इसके बाद बात करें, निम्नलिखित में से किसमें जेमा कप द्वारा अलैंगिक जनन होता है? निम्नलिखित में किसमें जेमा कप द्वारा अलैंगिक जनन होता है? तो इसका जो सही जवाब है वो सही जवाब है लिवरवर्ट। दोस्तों अब हम हल करते हैं प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मैंने यहाँ पर इन जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, रिक्त स्थान है, उनके जो सही उत्तर है उनके बाजू में लिख के रखे हैं, इसी से मैं आपको रूबरू कराता हूँ। सबसे पहला प्रश्न दिया है कि इसमें पांच जगत वर्गीकरण का जनक कौन है? तो भाई पांच जगत वर्गीकरण का जनक जो है आर एच विटेकर को कहा जाता है। और आर एच विटेकर ने पांच जगत मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया दिया है। भूरे शैवाल का रंग फ्यूकोजैंथीन के कारण भूरा होता है। ध्यान रखिएगा, भूरे शैवाल का जो रंग है वो फ्यूकोजैंथीन के कारण भूरा होता है। शैवालों की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है भाई? सेलुलोज की बनी होती है। लाल शैवाल का लाल रंग फाइकोइरिथ्रिन वर्णक के कारण होता है। किसके कारण होता है? लाल शैवाल का लाल रंग फाइकोइरिथ्रिन वर्णक के कारण होता है। पांचवा प्रश्न दिया है कि ब्रायोफाइट्स के नर जनन अंग को, नर लैंगिक अंग को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है एंथ्रीडियम। क्या कहते हैं भाई? एंथ्रीडियम। जबकि छठवां प्रश्न दिया है ब्रायोफाइट्स के मादा जनन अंग को खालिस्तान कहते हैं, तो इसका सही जवाब है आर्केगोनियम। ठीक है, आर्केगोनियम। फिर इसके बाद प्रश्न सातवां दिया है खालिस्तान एंजियोस्पर्म का अद्वितीय गुण है। अब ये थोड़ा सा मल्टी ऑप्शनल गुण है, आ, लेकिन यहां पर इसका जो सही जवाब आएगा presence of ovary and seed, अंडाशय की उपस्थिति और उसके अंदर बीजों का पाया जाना। ठीक है, जब आ, फल में परिवर्तित होते हैं ओवरी तो ऐसी अवस्था में उसके अंदर किसका निर्माण होता है? सीड का फॉर्मेशन होता है। तो ये इसका प्रमुख गुण है। इसके बाद देखिए खालिस्तान विकासशील भ्रूण को पोषण प्रदान, भ्रूणपोष एंडोस्पर्म जो है वो विकासशील भ्रूण को पोषण प्रदान करने का कार्य करता है। इसके बाद देखिए टेरिडोफाइट्स का मुख्य पादप काय खालिस्तान होता है। यह प्रश्न का उत्तर मैं सबसे लास्ट में दूंगा, इसके लिए मैं आपसे चाहूंगा कि आप इसका आंसर ढूंढ के रखें और सबसे लास्ट में मैं इस प्रश्न का उत्तर दूंगा। चलिए अब हम बात करते हैं सबसे ऊंचा जिम्नोस्पर्म क्या है। सबसे ऊंचा जिम्नोस्पर्म सिकोया होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे ऊंचा एंजियोस्पर्म, सबसे ऊंचा एंजियोस्पर्म होता है यूकेलिप्टस या जिसे हम नीलगिरी कहते हैं। वहीं पर बारहवें नंबर का क्वेश्चन होता है सबसे छोटा एंजियोस्पर्म होता है। सबसे छोटा एंजियोस्पर्म कौन होता है भाई? ओल्फिया। भाई सबसे छोटा पादप है ना ये, तो सबसे छोटा पादप कौन है? ओल्फिया। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक तीन की, सही जोड़ी बनाइए। सही जोड़ी बनाइए, एक तरफ कॉलम ए है, दूसरे तरफ कॉलम बी। कॉलम ए में दस बातें लिखी गई हैं, दस पॉइंट्स दिए गए हैं और उनके सही जवाब से मैच करने के लिए कॉलम बी को हमको देखना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहली बात करते हैं। कॉलम ए में दिया हुआ है क्लेमाइडोमोनास। क्लेमाइडोमोनास क्या है भाई? क्लेमाइडोमोनास जो है वो है एल्गी। ध्यान रखिएगा, क्लेमाइडोमोनास क्या है भाई? एल्गी है। वहीं पर दूसरे तरफ देखिए, अगर हम साइकस की बात करें तो ये जो साइकस होता है ये होता है जिम्नोस्पर्म। तीसरी बात करें सिलेजिनेल्स, सिलेजिनेला जो है वो एक प्रकार का क्या है? टेरिडोफाइट्स है। वहीं पर हम स्फैग्नम की बात करें तो स्फैग्नम क्या है? एक प्रकार का मॉस है। वहीं पर पांचवा जो बात कर रहे हैं हम क्रिप्टोगेम्स। क्रिप्टोगेम्स भाई बीज रहित पौधे हैं ये, इनमें बीज नहीं बनता है और ही नहीं पाई जाती है। वहीं पर अगर आप बात करें छठवें प्रश्न की तो फेनरोगेम्स, फेनरोगेम्स जिनमें बीज का फॉर्मेशन होता है। ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। वहीं पर अगर आप देखें जो टेरिडोफाइट्स है तो जो टेरिडोफाइट्स की हम बात कर रहे हैं तो टेरिडोफाइट्स क्या है भाई? संवहनी क्रिप्टोगेम्स है, ठीक है, संवहनी क्रिप्टोगेम्स है। वहीं पर अगर आप देखें जिम्नोस्पर्म जिनमें बीज नहीं पाया जाता है, इस कारण से ये नग्न बीजी होते हैं, बीज के चारों ओर आवरण नहीं पाया जाता है। चलिए, द्विनिषेचन किसकी विशेषता है? द्विनिषेचन विशेषता है एंजियोस्पर्म की। तो इस प्रकार से आपने इसे देख लिया होगा और इसके कॉलम बी में प्रत्येक ऑप्शंस के पीछे में मैंने नंबर लिख दिया है और इन नंबरों के आधार पर भी आप इसे देख सकते हैं कि कौन से ऑप्शंस का सही जवाब क्या होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक चार, एक शब्द में उत्तर दीजिए। एक शब्द में उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न दिया है, बीज एवं बीज धारण करने वाले पादपों का वर्ग क्या कहलाता है? बीज एवं बीज धारण करने वाले पादपों का वर्ग एंजियोस्पर्म कहलाता है या आवृत बीजी कहते हैं। समांतर शिरा विन्यास युक्त पत्ती वाले पादप का वर्ग क्या कहलाता है? समांतर शिरा विन्यास किसमें पाया जाता है भाई? एक बीज पत्री में पाया जाता है, ठीक है, और इसमें मोनोकोटिलिडन्स कहा जाता है।
भूरे शैवालों में पाए जाने वाला वर्णक कौन सा है? हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा है, फ्यूकोजेंथीन। सबसे ऊंचा एंजियोस्पर्म का नाम लिखिए, यूकेलिप्टस। लाल शैवालों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम लिखिए, फाइकोइरिथ्रिन, ये भी हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा है। पौधे तथा जंतुओं के बीच की संयोजक कड़ी कहा जाता है, युगलिना को कहा जाता है, पिछले चैप्टर में हमने इसे देखा था। समुद्र की गहराई में कौन से शैवाल पाए जाते हैं? तो इसका सही जवाब है रेड एल्गी। अब ये क्यों पाए जाते हैं, इसका कारण आपको बताना है। एक परिपक्व भ्रूणकोश कितने कोशिकीय होता है? भ्रूणकोश की बात करें तो भ्रूणकोश में मुख्य रूप से सात कोशिकीय होता है, सात कोशिका और आठ केंद्रक होते हैं। शैवालों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम लिखिए। अब इसके एक से ज्यादा जवाब हो सकते हैं, आप ज्यादा भी लिख सकते हैं, लेकिन मुख्य वर्णक कौन कौन से हैं यहाँ पर मैंने लिखा है chlorophyll, carotene, xanthophyll, phycoerythrin, fucoxanthin आदि। इससे भी ज्यादा होते हैं। अब क्लोरोफिल अलग अलग कंडीशन में पाया जाता है, अलग अलग प्रकार के अलग अलग शैवालों में पाए जाते हैं। इसके बाद देखिए टेरिडोफाइटा के दो सदस्यों के नाम लिखिए, और भी सदस्य कोई भी हो सकते हैं वो, लेकिन मैंने यहाँ पर लिखा है लाइकोपोडियम और सिलेजिनेला। टेरिडोफाइटा के दो सदस्य के नाम मैंने क्या लिखा है, लाइकोपोडियम और सिलेजिनेला। वहीं पर विषम बीजाणुकता किस पौधे में पाई जाती है? तो विषम बीजाणुकता पाई जाती है सिलेजिनेला में। ठीक है, हेट्रोस्पोरी का जो गुण है वो सिलेजिनेला की विशेषता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपने ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को देखा है। अब हम बात करते हैं इसके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन की। जैसा कि मैंने आपसे कहा है, यह आपको मेरी website W W dot biology extra dot com पर मिल जाएंगे और इसके लिए आपको कुछ दिन इंतजार करना पड़ेगा। दोस्तों इस प्रकार से आपने यह वीडियो देखा है, उम्मीद करूंगा यह आपको सारी बातें समझ में आ गई। किसी प्रकार का डाउट होने पर आप कमेंट्स बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया लिख सकते हैं। साथ ही मैंने जो प्रश्न एक छोड़ के रखा है उस प्रश्न का उत्तर भी आपको देना है। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक पर। तब तक के लिए नमस्कार।